गाउं से लेकर शहर तक हर ख़बर पहुचेगी अब आप तक देखते रहे यूपी अब तक हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करके बगल वाली घंटी को दबाएं बलाक कारियाले पर धरने पर बैठे और ये नारे बाजी कर रहे चेतर पंचाय सदस्य अपने अधिकारों की मांग को लेकर बैठे हैं 11.30 मांगों को लेकर आज पूरे उत्तर प्रदेश के चेतर पंचाय सदस्यों ने अपने अपने बलाक कारियाले पर धरन दिया महराज गंजी लेके सिस्वाबलाक कार्याले पर भी 11 सुत्री मांगों को लेकर आज सुब़ 11 बजे से साम चार बए तक छेतर पंचाय सदस्य धरने पर बैठे रहे और खंड विकास अधिकारी को अपना मांग पत्रस्टों का करने की मांग की गई है कि यह देखा जाए कि हम लोग का गाउं से होता है और गाउं से हम लोग सदस्य के रूप में चुनके ब्लाग पे आते हैं ब्लाग पे आने के बाद सिर्फ चुनाओ कराने और बैठक में आने के बाद हम लोग कोई रोल किसी भी प्रकार का रह नहीं जाता है प्रस्ताव हम लोग दे देते हैं धन के अभाव में पहले 20 परसंट धनरासी पूरे बजट का छ 26 पंचायत सदस्टों के छेत्र के लिए विकास के लिए काम पैसा नहीं मिल पाता था लेकिन तभी कुछ सदस्टों को पैसा मिल जाता था बरंतु 10 परसंट इस सरकार ने जो पिछली सरकार 2015 में आई है और उसके बाद उत्तरप्रेश की सरकार आई है 10 परसंट बजट काट के गौसभाओं को छेत्र पंचायत के दे दिया गया है जिसके कार हम लोग के छेत्र का विकास और उद्ध हो गया हम लोग के अधिकारों में कट्रोती हो गई इसी के क्रम में 26 नवंबर को हम लोगों ने जंतर मंतर नई दिल्ली में लगवग सारे 10 हजार से अधिक बिगिसी सदस्टों ने पहुंचके धर्ना प्रदर्शन किया और अब 17 दिसंबर को आज हम लोग इस ब्लाक पे बैट के सभी ब्लाकों पे पूरे उत्तर प्रदेश के सभी ब्लाकों पे प्रदेश अस्वरी धर्ना दे रहे हैं जिसमें 11 सुत्री मांग हमारी है